नमस्कार दोस्तों आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं सिंगल कलर का एक बेहत खुबसूरत डिजाइन लाए हूँ जिसे बनाने के लिए हमें तीन के मल्टिपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्टा है तीन फंदे गिने तो लास्ट में दो फंदा बचना चा मेरीज कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में, पुलोवर में, बच्चो के स्वेटर में, कैप में, हैट में चाहिए किसी भी प्रजेक्ट में डालेंगी ये बहुत ही अच्छा लएगा एक लाइन का ये डिजाइन है बनाना बहुत ही आसान और बेहत खुबसूरत तो ब डिजाइन बहुत ही संदर है आप हलकी हाथ से बुनिएगा, डिजाइन और भी उभर के आएगा तो पहले लाइन में हम सब ही फंदो को सीधा बुन लेंगे। ये डिजाइन रॉंग साइड से पड़ेगा, तो पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे, तो हमने सभी फंदों को सीधा बुन लिया, अब हम रॉंग साइड में आ गए, और अब पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे, तीन फंदों को एक साथ लिया और तीनों को एक साथ लेते हुए उल्टा बुर लिया अब उनको चड़ा कर वापस अपनी ओर लाएंगे ये उल्टा बुना ये एक फंदा हुआ उनको चड़ा कर वापस अपनी तरफ लाएंगे यह दूसरा फंदा हुआ फिर इनहीं तीनों फंदों में एक बार और उल्टा फंदा बनाएंगे तो यह तीन से हमने तीन फंदे बना लिए फिर नेक्स्ट तीन फंदे हम लेंगे और तीनों को एक साथ लेते हुए उल्टा बनेंगे फिर उन चड़ा कर वापस अपनी तरफ लाएंगे फिर इनहीं तीनों में एक बार और उल्टा तो तीन से हमने तीन फंदे बना लिए इनहीं तीन फंदों को हमें पूरी लाइन में दोराना है तीन तीन फंदों को हम एक साथ लेते जाएंगे और तीनों फंदों से हम वापस तीन फंदे बना लेंगे उल्टा बुनेंगे फिर उन चढ़ा कर वापस अपनी तरफ लाएंगे और फिर इन्हे तीनों में एक बार और उल्टा तो तीन से हमने तीन फंदे बना लिए, नेक्स तीन फंदे हम लेंगे, फिर एक बार उल्टा बनेंगे, उन चला कर वापस अपनी तरफ लाएंगे, और फिर इन ही तीनों में एक बार उल्टा, नेक्स तीन फंदे लेंगे, और फिर उल्टा बनेंगे, फिर उन चला कर वाप अबस अपन Χो हो लाएंगे यह दूसरा फंदा हुआ और फिर इनी तीनों में एक और उल्टा फंदा तो टीन से हमने तीन inhale बना ले कि में यह लास्ट में एक फंदा बचेगा इसे हम उल्टा बन लेंगे यह हमारा एजस्टीच है यह हम उल्टा बन लेंगे तो हमने सभी फंदो को बुन लिया अब सामने की तरफ से हमें फिर सभी फंदो को सीधा बुनना है हाथ हम दीला ही रखेंगे और सभी फंदो को सीधा बुनना है देखिए कितना सुंदर रिजाइन बन रहा है तीनों फंदो को हम सामने से हम पूरी लाइन सीधा बुन लेंगे हमने लाइन कंप्लीट कर लिया अब हम फिर रॉंग साइड में आ गया है तो पहला फंदा एज स्टीच है इसे हम या तो उल्टा बुनेंगे या फिर स्लिप कर लेंगे फिर तीन फंदे हम मिलेंगे और तीनों को एक साथ लेते हुए एक बार उल्टा बुनेंगे तीनों को एक साथ लेते हुए एक बार उल्टा बुनेंगे उन सलाई में चला कर वापस अपनी तरफ लाएंगे और फिर तीनों में एक साथ उल्टा तो तीनों से हमने तीन फंदे बना दिये नेक्स तीन फंदे लेंगे एक बार उल्टा बुनेंगे फिर उन चरहा कर वापस अपनी हो लाएंगे और फिर इन ही तुनों में एक बार और उल्टा तो तीन से हमने तीन फंदे बना लिए तो इन ही तीन फंदों को हमें पूरी लाइन में दोराना है तीन फंदे को लेना है और तीन से वापस तीन फंदे उल्टा बुनते हुए बना लेना है नेक्स तीन फंदे लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन से तीन फंदे बना लेंगे डिजाइन बहुत ही आसान है और बनने के बाद देखेगा कितना खुबसुरत लेगा एक ही लाइन का डिजाइन है और डिजाइन रॉंग सैथ से पढ रहा है सामने की तरफ से सभी फण ने सिर्फ हमें सीधा बुल लेना है इस लाइन में सभी फण ने सीधा बुल लेंगए तो देखिए फ्रांट्स डिजाइन बन के त्यार है देखिए सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा डिजाइन बेहत खुबसुरत है और बनाना भी बहुत ही आसान तीन फंदों का और एक ही लाइन का ये डिजाइन है डिजाइन पीछे की तरफ से पढ़ रहा है सामने की तरफ से हमें सिर्फ सीधा सीधा बुढ़ना है सभी फंदों को सीधा सीधा बुढ़ना है तो फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है आशा है आपको पसंदाया होगा तो यदि आपको मेरा ये डिजाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें अपने फ्रेंड्स और फैमली में शेयर करें थैंक्स फर वाचिंग